एक आपने सबने सुना होगा Guinness Book of World Records, उसका नाम आज बदला जा रहा है, उसका नाम है Nitish Book of World Records. नौ बार शपथ ले रहे हैं, ये एक रिकॉर्ड है अपने आप में। तो अब आप उनसे पूछिए कि उनकी मंशा क्या थी, क्यों उन्होंने ऐसा किया, और उनको भी छोड़ दीजिए जिनके साथ वो जा रहे हैं, जो 400 सीटों का दम भरते हैं, दावा करते हैं, ये है असलियत। ऐसे ला रहे हैं आप ईडी, सीबीआई, कभी किसी को डरा दबा के ले आए। अब पता नहीं उनके ईडी है सीडी है, हमें नहीं मालूम, जो भी है नीतीश बाबू को भी ले ही आए ना। तो अगर आपको 400 सीटों का विश्वास था तो ये सब करने की क्या जरूरत पड़ रही है आपको? यहीं से मालूम पड़ता है कि आप असलियत जानते हैं, आपको पता है क्या होने वाला है, इसलिए आप इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। मालूम होते हुए भी, जैसा कि हमारे माननीय अध्यक्ष ने कहा, मा-, मालूम होते हुए भी हम चुप रहे, लेकिन पूरा देश देख रहा है, बिहार की जनता देख रही है कि कौन इस दौर में जनता के साथ है और कौन उनके साथ है जिनकी वजह से अन्याय हुआ। ये संदेश आज स्पष्ट हो गया है। जो चले गए उनकी मजबूरियां रही होंगी, जो चले जाते हैं उनकी दो ही मजबूरियां होती हैं, या ईडी होती है या सीडी होती है। तो मैं नहीं जानता उनकी क्या मजबूरी है। पूरा देश सुन रहा है। एक हफ्ते पहले त्यागी जी क्या कहते थे वो भी पूरा देश सुनता था, एक हफ्ते बाद क्या कह रहे हैं वो भी सुन रहा है, एक महीने बाद क्या कहेंगे वो भी सुनेगा। लेकिन हम सबको उनसे ये सीखना चाहिए कि कैसे पलटना, एकदम पलट जाना, ये एक कला है जो नीतीश जी से भी कुछ लोगों को सीखनी चाहिए और त्यागी जी से भी सीखनी चाहिए कि उसको कैसे जस्टिफाई करना है। फिर पूरा देश, पूरा इंडिया अलायंस हकीकत जानता है कौन नीतीश बाबू को कन्वीनर बनाने के लिए सबको एक मंच पर लाने की कोशिश कर रहा था, ये भी सबने देखा, सब जानते हैं। और नीतीश बाबू जब अपने कमरे में अकेले होंगे, आईने के सामने जाएंगे, तो उन्हें भी हकीकत मालूम है कि किसने उनके लिए क्या किया। गठबंधन का एक सफर होता है, एक यात्रा होती है। उस यात्रा में स्पीड ब्रेकर्स भी आते हैं, उस यात्रा में रेड लाइट्स भी आती हैं, उस यात्रा में येलो लाइट्स भी आती हैं, और फिर उस यात्रा में ग्रीन लाइट्स भी आती हैं, और फिर मंजिल भी आती है। आप बड़ी पुरानी पत्रकार हैं, आप जानती हैं, आपने कई गठबंधन देखे हैं, अटल जी के वक्त के गठबंधन भी देखे हैं, नरसिम्हा राव जी के वक्त के गठबंधन भी देखे हैं, अ, सोनिया जी और डॉक्टर मनमोहन सिंह जी के वक्त के गठबंधन भी देखे हैं आपने। तो गठबंधन का सफर लगभग इसी तरह का होता है जैसा कि आज आप देख रही हैं।